दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे देश के बारे में जहां के लड़के भारतिये लड़कों से काफी नफरत करते हैं जहां की खुबसूरती दुनिया भर के लोगों को अपनी ओड़ा करसित कर लेती हो तथा एक ऐसा देश जहां पर पत्नियों की अदला बदली यानि वाइप स्वैपिंग की जाती हो दरसल हम बात कर रहे हैं 76,92,024 स्कूर किलो मीटर में फैला एक लोग प्रिया महादेश अश्रेलिया के बारे में कुछ ऐसी बाते हैं जिन्हें जानकर आप आश्यर चकित रह जाएंगे तो बने रहे वीडियो के अंत तक और हमारे पॉप अप इंडिया यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर बेल अकन को ओल जरूर कर लें और हो सके तो वीडियो को अभी कभी लाइक भी कर दें जैसा कि आप में से बहुतों को पता ही होगा कि अस्टेलिया देश इंडोनेसिया के दक्षिन में और न्यूजिलेंड के पास बसा दुनिया का छठा सबसे बड़ा देश है इस देश की रालधानी कैनबरा है जो अपनी मनमोहक नजारों की वज़े से दुनिया भर में मसुहूर है तथा इस देश की ओफिसियल लैंग्वेज इंगलिस है जो पूरे अस्टेलिया में बोली और समझी जाती है कि आपको पता है कि अस्टेलिया की छेत्रफल भारत की कुल छेत्रफल की दोगुणी होने के वावजूद यहां की कुल जनसंख्य हमारे इंडिया के असा मेस्टेर से भी कम तथा उत्तर परदेश से दस गुणी कम है यहां की कुल जनसंख्य करीब 3 करोर 90 लाग ही है दुनिया में परसिद्ध है क्योंकि इस देश में बहुत सारे भारती रेस्टूडेंट भी मौझूद हैं लेकिन इस देश में बहुत जयदा मात्रा में उट का मान सी यूज किया जाता है कि आपको पता है कि दुनिया का साथ वाजूबा दे ग्रेट वारियर रीव जो की भारत की तरह अस्ट्रेलिया भी एक सेकुलारी यानि धर्म निर्पेक्छ राष्ट्र है क्योंकि इस देश का कोई राष्टिय धर्म नहीं है दोहजार साथ की जनगन्ना के अनुसार इस देश में 65% लोग क्रिस्चन धर्म को मानते हैं और दूसरा सबसे बरा धर्म बौध है इस देश के लड़के भारतिय लड़कों से बहुत जयदा नफरत करते हैं क्योंकि इस देश में बढ़ते भारतियों की संख्या और भारतिय लड़कों का अस्ट्रेलियन लड़कियों के साथ लंबे रिलेसंसिप का चलना देखा गया है अस्ट्रेलियन लड़कियों का मान बहुत सच्चे होते हैं दोस्तों इस बात के लिए एक लाइक तो बनता ही है कि इस देश में कुइंसलेंड जैसे कई एस्टेट्स में पत्नियों की अदला बदली यानि वह एप स्वैपिंग की जाती है दरसल बात यह है कि यहाँ पर हड़ हफते कपल पार्टी का आयोजन होता है जिसमें पत्ती किसी और की पत्नी के साथ और पत्नी किसी और पढ़ाए मर्द के साथ संबंध बना सकती है हलाकि एक एवल पार्टी के दोरान ही होती है इसलिए अस्टेलिया में बहुत सारे रिलेशनसिप या मेरेज तूटते देखे गए हैं यहां की कर्णसी अस्टेलिया इडॉलर है जो भारत के 55 रूपीज के आस्पास होते हैं दोस्तों अस्ट्रेलिया में उटो की संक्यां बहुत ही जैदा है जिसके चलते यहां से उटो को अन्य देशों में एक्सपोर्ट भी किया जाता है साइद आपको पता होगा कि अस्ट्रेलिया को कंगारू का देश भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर इंसानों से जैदा आबादी तो कंगारूं की है वो ऐसे तो अस्ट्रेलिया में कंगारूं की कई सारी प्रजातिया मौजूद है पर इन में से लाल रंग का कंगारू इस देश का राष्टिय जानवड है अश्रेलिया में भेरों की ताइदात इतनी जैदा है कि इसके एक साल में पैदा हुई उनों की चादर बनाई जाए तो वो इतनी लंबी होगी कि पूरी पिर्थिवी को लगभग 40-50 बार लपेटा जा सकता है भेरों के अलावा इस देश में लोम्री भी जैदा मत्रा में पाये जाते हैं दोस्तों अगर इस देश की वर्किंग सी रूल के बात करें तो यहां पर हर वर्कर्स या इंप्लॉईज को वीकली पेमेंट किया जाता है इतना ही नहीं आपको रूम रेंट भी वीकली ही देना पड़ता है तो दोस्तों यह थी अस्ट्रेलिया के बारे में कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट्स हमें कोमेंट में बताएं कि आपको अस्ट्रेलिया के बारे में कौन सी बाते सबसे जैदा रोचक लगी इसके साथ ही वीडियो को लाइक कर दें और हमारे पॉप अपेंडिया यूटूब चैनल को सबस्क्राइब कर बेल आइकन को ओल जरूर कर लें धन्यवाद